किण्वन उत्पाद। पिछले कई हजारों वर्षों से अन्न का किण्वन साधारण प्रथा है, जिसमें नैसर्गिक तथा विशेष रूप से मिलाए गए सूक्ष्म जीवों की वृद्धि रासायनिक और बनावट में बदलाव लाते हैं और नए उत्पाद बनते हैं। इन अन्न उत्पादों में किण्वन की वजह से रोचक स्वाद और गंध निर्माण होता है। एक, दुग्धजन्य उत्पाद, दो, बेकरी, तीन, अन्य किण्वन किए हुए उत्पाद। अ, दुग्धजन्य उत्पाद। पूरी दुनिया में कम से कम 400 विविध किण्वन किए हुए दुग्ध के उत्पाद है, जिनमें दही, छाछ, योगर्ट यानी दही जैसा पदार्थ, चीज हम साधारणतः जानते हैं। दही और छाछ ये दूध का किण्वन करने की भारतीय परंपरा नैसर्गिक रीति से प्रोबायोटिक है। योगर्ट बड़े पैमाने पर बनाया गया पाश्चराइज्ड दूध से बनाया हुआ रूपांतर है। चीज किण्वन किए गए दूध से बनाया गया यूरोपीय उत्पाद है। ऊपर दिए गए सभी उत्पादों के उत्पादन के समय दूध से दही बनाने की प्रारंभिक प्रक्रिया समान होती है। दूध को गुनगुना किया जाता है और उसमें लैक्टिक एसिड जीवाणुओं का लैब का प्रवर्तक के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। लैब में Lactobacillus species, Lactococcus species, Leuconostoc species, Streptococcus species जैसे जीवाणु होते हैं। लैब दूध में से दुग्ध शर्करा का किण्वन करता है। लैक्टिक अम्ल, डायएसिटल और एसिडल्डिहाइड बनते हैं, जिससे ठेठ स्वाद और गंध मिलता है। घर में बने हुए दही में मिश्र प्रकार के लैब हो सकते हैं। घर में दही बनाने को मराठी में हम कहते हैं विरजण लगाना या हिंदी में कहते हैं दही जमाना। विरजण का मतलब पिछले दिन का बना हुआ दही, जिसमें ताजे बने हुए लैक्टिक एसिड जीवाणु होते हैं, जो जीवाणुओं की वृद्धि शुरू करते हैं, जिससे नया दही बन सकता है। दही बनाने की प्रक्रिया। लेकिन योगर्ट जब बड़े पैमाने पर बनाते हुए सिर्फ एक या दो प्रकार के लैब चुने जाते हैं। कई योगर्ट में पाश्चराइज फलों का गूदा मिलाया जाता है। दही बनाने की प्रक्रिया। थोड़ा गुनगुना गर्म दूध लें, उसमें लैक्टिक एसिड जीवाणु डालें। यहाँ लैक्टिक एसिड जीवाणु नए जो जीवाणुओं की वृद्धि शुरू करते हैं, जिसे लैब कहते हैं। व्यावसायिक उत्पादन के लिए जीवाणुओं की वृद्धि के लिए उचित तापमान कायम रखा जाता है। जीवाणुओं की वृद्धि से लैक्टोज शर्करा का किण्वन होकर लैक्टिक एसिड तैयार होता है। इससे दूध के प्रोटीन गाढ़े होकर दही बनता है।
इससे दूध के प्रोटीन गाढ़े होकर दही बनता है। चीज़ बनाते हुए जानवरों के अन्न नलिका से प्राप्त रेनेट प्रकीर्णव या कवकों से प्राप्त प्रोटीएज मिलाया जाता है। आजकल दुनिया में अनेक प्रकार के चीज़ बनाए जाते हैं। बहुतों में लैक्टोबैसिलस लैक्टीज का इस्तेमाल शुरू के दही बनने की स्थिति में वृद्धि के लिए होता है। दही से पानी अलग किया जाने के बाद गाढ़े दही के टुकड़े को काटना, धोना, रगड़ना और नमक मिलाना ऐसी सीढ़ियाँ होती है। अंत में परिपक्व करने की प्रक्रिया में चीज़ के प्रकार बहुत मुलायम से बहुत कड़क चीज़ के अनुसार पाँच से सोलह महीनों तक का समय लगता है। क्या आप जानते हो टॉम एंड जेरी के कार्टून्स में दिखाया गया तिकोना चीज़ का टुकड़ा जिसमें बुलबुले जैसे छेद होते हैं, इसे स्विस चीज़ कहते हैं। प्ररूपी ऐसे छेद बनना ये स्विस चीज़ की खासियत है। इस चीज़ बनाने की प्रक्रिया में परिपक्व करने की अंतिम पीढ़ी में प्रोपिनोबैक्टीरियम स्पेसी जीवाणुओं को डाला जाता है, जो इसे स्वाद देता है और इसमें गैस बनता है जिससे ऐसे छेद बनते हैं। और एक ब्लू चीज़ नाम का प्रकार है जिसे परिपक्व करते हुए पेनिसिलियम के बीजाणु दले जाते हैं। इटली का पार्मेसान चीज़ बहुत सख्त होता है, जिसे परिपक्व होने में 12 से 16 महीने लगते हैं। प्रोबायोटिक्स। किण्वन किए हुए कई दुग्धजन्य उत्पादों में होने वाले बहुत सारे सूक्ष्मजीव मनुष्य की आंतों में स्थित सूक्ष्म फ्लोरा को स्थिर करते हैं। लैक्टोबैसिलस के साथ तेज विकसित होने वाले प्रोबायोटिक्स क्षेत्र में बाइफिडोबैक्टीरियम का उपयोग किया जाता है। आहार नाल में सूक्ष्मजीव मिलाने से मूल पोषक मूल्य के अतिरिक्त स्वास्थ्य में सुधार होता है। प्रोबायोटिक्स से स्वास्थ्य के लाभ ठोस कैसे और कितने होते हैं ये अभी तक अस्पष्ट है, लेकिन लैक्टोज असहनीयता, सीरम कोलेस्ट्रॉल को कम करना और संभवतः कैंसर के विरोध में वो सक्रियता दिखाते हैं। आ बेकरी उत्पाद। बेकर्स यीस्ट सूक्ष्मजैवी बायोमास के उत्पाद का उदाहरण है। वह संपीड़ित या सक्रिय रूप में उपलब्ध होता है। घर में बेकिंग करते हुए आप में से कईयों ने इसे देखा होगा या इस्तेमाल किया होगा। ब्रेड मानवीय खाद्य संस्कृति में सबसे प्राचीन अन्न है और इसे यीस्ट नाम के कवक की सहायता से बनाया जाता है। ब्रेड बनाते हुए यीस्ट को ऑक्सीजन जीवी परिस्थिति में बढ़ाया जाता है। इस कारण CO2 की मात्रा बढ़ जाती है और अल्कोहल कम संचित होता है। बेकर्स यीस्ट सैक्रोमाइसिन सेरेविसी आटे में मिलाया जाता है, जिसमें माल्टेज और इन्वर्टेज प्रकीर्ण्व होते हैं, जिनमें आटे को फुलाने की शक्ति होती है। यीस्ट से बनाया गया CO2 कई ब्रेड को हल्का बनाता है। ई अन्य किण्वन किए हुए उत्पाद।
सॉरक्रॉट या खट्टा गोभी बासी या बारीक कटे गोभी से बनाया जाता है। इस उत्पाद को बनाने में ल्यूकोनोस्टोक मेसेंटेरोइड्स और लैक्टोबैसिलस प्लानेटारम ये सूक्ष्म जीवों का योगदान होता है। कई फल और सब्जियों से उनकी सेहत पर होने वाले सूक्ष्म जीवों के नैसर्गिक किण्वन से अचार बनाए जाते हैं। अचार में मसालों के साथ सोडियम क्लोराइड यानी साधारण नमक के मिलाने से पाँच प्रतिशत से सोलह प्रतिशत गाढ़ा होता है। नमक उपद्रवी सूक्ष्म जीवों की बढ़त रोकता है। किण्वन में 10 से 12 दिन लगते हैं। ल्यूकोनोस्टोक मेसेंटेरोइड्स, लैक्टोबैसिलस ब्रेविस और लैक्टोबैसिलस प्लानेटरम इसमें विकसित होते हैं। ये सूक्ष्मजीव किण्वन प्रक्रिया में प्रमुख भूमिका निभाते हैं। यहाँ कार्बोहाइड्रेट का रूपांतर लैक्टिक अम्ल में होता है। कभी-कभी अचार की समान गुणता रखने के लिए नैसर्गिक सूक्ष्म जीवों को पहले मारा जाता है और बाद में शुद्ध लैक्टोबैसिलस प्लानेटरम को किण्वन के लिए लिया जाता है। तो विद्यार्थियों, व्यावहारिक और औद्योगिक सूक्ष्मजीव विज्ञान के बारे में ये वीडियो देखने के बाद आपको समझ में आ गया होगा कि विख्यात फ्रेंच शास्त्रज्ञ और सूक्ष्मजीव विज्ञान के संस्थापकों में एक लुइस पाश्चर ने कहा, निसर्ग में असीम छोटों की भूमिका असीम बड़ी होती है।